हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में रविवार पूरा दिन बारिश का दौर जारी रहा और कई जगहों पर सीजन की ताज़ा बर्फबारी भी दर्ज की गई। वहीं दोनों राज्यों में 18 और 19 अक्टूबर को तेज बारिश की आशंका जताई गई है। उत्तराखंड में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी करने के साथ ही देहरादून में सोमवार को सभी स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद रखने का निर्णय लिया गया है। मौसम विभाग ने 18 अक्टूबर के लिए रेड अलर्ट जबकि 19 अक्टूबर के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे, मनाली, लाहौल-स्पीति, धौलाधार और चंबा की चोटियों पर बर्फबारी के बाद दो दिन के लिए पर्यटकों के रोहतांग जाने पर रोक लगा दी गई है। हालाँकि अटल टनल से आवाजाही सुचारू रहेगी। इन क्षेत्रों में इस सीजन की पहली बर्फबारी के बाद तापमान में आठ डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। हिमाचल के आठ जिलों कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सोलन, सिरमौर, किन्नौर और लाहौल-स्पीति में सोमवार को भी भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। वहीं ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर और चंबा जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। बर्फबारी के चलते पर्यटकों को संवेदनशील इलाकों में न जाने की हिदायत दी गई है। वहीं उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पर केदारनाथ धाम में रविवार को ही बारिश और बर्फबारी के बाद खराब मौसम के चलते केदारनाथ यात्रा को सोमवार तक के लिए रोक दिया गया है। श्रद्धालुओं को सोनप्रयाग और गौरीकुंड में ही रोक दिया गया है। इसके अलावा बद्रीनाथ में भी मौसम के मिजाज को देखते हुए यात्रा पर फिलहाल के लिए रोक लगा दी गई है।